Hello friends, welcome to OnlyIAS Hindi. तो आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं chapter number 49 national commission for STs। तो ये आपका चैप्टर नंबर 49 है। लास्ट हमारी चर्चा अनुसूचित जातियों के लिए हुई थी फॉर शेड्यूल्ड कास्ट। आज हम Scheduled Tribes की बात करने वाले हैं। Scheduled Tribes के लिए हम देखेंगे कि आखिर अलग से ये जो आयोग है वह करता क्या है। ठीक है, इन सभी की बात हम करेंगे। सो अनुसूचित जनजातियों के लिए आयोग आपका टॉपिक है, फॉर आपके लिए Telegram, for PDF, for class notes. मैं आपको एक केस बताती हूँ। आपने वेस्ट बंगाल में देखा कि रूलिंग पार्टी वहां पे टीएमसी है, ठीक है। तो टीएमसी के खिलाफ क्या हुआ था कि कुछ जो ट्राइबल्स हैं, कुछ जो आदिवासी ग्रुप्स हैं, इन आदिवासी ग्रुप ने क्या किया कि इसके खिलाफ वोटिंग की हुई थी। इसके खिलाफ जब वोट किया तो वहां के जो स्थानीय नेता थे उन्होंने परेशान करना शुरू किया और इसके पहले भी कई तरह की परेशानियां, यौन उत्पीड़न, सेक्सुअल असॉल्ट भी उनके आ, साथ हुआ। तो कई महिलाओं ने बेसिकली, शायद शाहजहां करके आपने नाम सुना होगा, है ना, जो वहाँ के लीडर थे शाहजहां, पार्टी लीडर टीएमसी के स्थानीय नेता जो वहाँ पर थे। तो यहाँ पर संदेश खाली का ये केस है, तो उनके खिलाफ प्रोटेस्ट किया गया। जब उनके खिलाफ प्रोटेस्ट किया गया और ये जो मामला प्रकाश में आया, चूंकि ट्राइब से रिलेटेड मामला था, आदिवासियों से रिलेटेड मामला था, तो एनसीएसटी जो है, national commission for scheduled tribes, उसने एक्शन लिया, वहां जाकर शिकायतों को जांचा, वहां जाकर लगभग 23 से 24 शिकायतें ऐसी मिली स्थानीय नेताओं के खिलाफ बिना किसी का नाम बताए कि हाँ इस तरह के मामले जो है वह हुए हैं। इसके अलावा महिला आयोग की बात करें, अनुसूचित जाति आयोग की बात करें, और भी कई आयोगों ने इसमें हस्तक्षेप किया क्योंकि उस तरह के समुदाय भी थे जो उस कम्युनिटी को प्रोटेक्ट कर रहे थे। उस आयोग, वो आयोग भी चला गया। तो यहाँ पर कई लोगों ने यहाँ पर शिरकत की, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने कुछ डिसीजन जो है वह दिए, कई अपीलें दायर की गई, है ना। और इसके खिलाफ एक और ये जो होता था कि इनके जो मनरेगा के तहत मजदूरी मिलती थी उसमें भी अपना हिस्सा वसूलते थे, ये भी एक प्रॉब्लम थी। और इसी बात को लेकर जो एनसीएसटीज थे उसने एक रिपोर्ट बनाई, गया, जांच किया, प्रतिवेदन राष्ट्रपति जो हमारी द्रौपदी मुर्मू जी हैं उनको सौंपा। ठीक है, तो ये काम है, ये पूरा काम है किसका? ये काम है अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग का। तो अगर हम इसकी प्रस्तावना पढ़े, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग भारत के संविधान के अनुच्छेद 338 ख किसमें है? आर्टिकल थ्री थर्टी एट खाली क ए है ना, ए। आर्टिकल 338 क्या कहता है? नेशनल कमीशन फॉर एसटीज की बात करता है, Scheduled Tribes की बात करता है। तो इसकी प्रस्तावना पढ़ते हैं कि आयोग ने क्या लिखा है। आयोग लिखता है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना अनुच्छेद 368 में संशोधन करके, 338 में संशोधन करके और संविधान का जो नवासीवां संविधान संशोधन है 2003, तो इसमें कौन सा आपको याद रखना है? नवासीवां संविधान संशोधन आपको याद रखना है, नवासीवां संविधान संशोधन।
जो कि कब हुआ? 2003 में हुआ। ठीक है, ये 2003 में हुआ और इससे जो पृथक अस्तित्व है वह एनसीएसटीज का आया। एक बात ध्यान रखो कि 2003 में हुआ था, 2004 में अस्तित्व में आया था आयोग। टाइम तो थोड़ा तो टाइम चाहिए ही, है ना। चलो आगे देखेंगे। नेक्स्ट है कि संविधान में एक नया अनुच्छेद आया 338 का, 338 का, इसको इसमें अंतःस्थापित किया गया और इस संशोधन से जो तत्कालीन राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, पहले एक ही आयोग तो था नेशनल कमीशन फॉर एसटीज और एसटीज, तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग जो है 19 फरवरी 2004 से दो अलग अलग हो गए। कब से? 19 फेब, जब से ये लागू हुआ 2004 से अलग अलग हो गए। नेशनल कमीशन फॉर एसटीज अलग, नेशनल कमीशन फॉर एससीज अलग, तो अलग अलग आयोग जो है वह अस्तित्व में आ गए। ठीक है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति और जनजाति, है ना। राष्ट्रीय आयोग के ऐतिहासिक मूल्यांकन के बारे में विस्तृत जानकारी प्रथम वार्षिक रिपोर्ट में और इन सब में दी गई थी, खैर छोड़ते हैं। अब देखो यहाँ पर लिखा हुआ है एक बात, सेम वही बात जब हमने संरचना की बात की, एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य, वही बात तीनों के लिए लागू होगी, national commission for SCs, STs and OBCs. ठीक है, और यहाँ पर इनका कार्यभार ग्रहण करने की जो तिथि है वह कितनी होगी? वह तीन वर्ष की होगी, तीन वर्ष की होगी। साथ ही इसमें ये भी आप देखेंगे कि इसमें दो कार्यकाल से ज्यादा ये नहीं आ सकते। तो यहाँ पर पृथक आयोग अस्तित्व में कैसे आया, वैसे तो आपने देख लिया, पर मैं नोट्स बनवा देती हूँ क्योंकि उसमें ज्यादा समझ बैठ जाती है, है ना। कार्य की बात करेंगे, प्रतिवेदन और शक्तियों की बात करेंगे। कार्य वही होंगे जो आयोग में लिखे हुए हैं, आयोग ने जो कार्य लिखे हुए हैं वेबसाइट पर, हम उन्हीं कार्यों की बात करेंगे, है ना। कार्यों की बात हम वही कार्य देखेंगे जो कि आयोग के, आयोग ने दिए हुए, वही बातें लिखी हुई हैं किताब में भी। अच्छा एक बात देखो, जैसे कि पैम्फलेट जारी नहीं होता कि आखिर क्या-क्या करेंगे, कौन-कौन जो है वह इस आयोग के अंतर्गत आकर अपनी शिकायतें दर्ज करा सकता है, तो इस तरह के जो पैम्फलेट्स है, जो जानकारियों के पैम्फलेट्स है, वह जारी करता है। और ये जो पैम्फलेट जारी किया ना, ये नेशनल कमीशन फॉर एसटीज ने जारी किया। तो ये कमीशन देखो क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि निम्न अनुसूचित जनजाति का कोई जो व्यक्ति है वह इन इन विषयों पर, वह इन विषयों पर अपनी शिकायत दर्ज कराएगा, जैसे कि मानव दुर्व्यवहार, बलात्श्रम या फिर बाल श्रम का निषेध, शैक्षणिक संस्थानों में सीटों का आरक्षण, आर्थिक संरक्षण, पांचवी और छठी अनुसूची के कार्यकरण, जनजातीय क्षेत्रों का प्रशासन के स्तर को बढ़ाना, अनुदानों को निर्मुक्त करना, अनुसूचित जनजाति की भाषा, लिपि और संस्कृति का संरक्षण, आरक्षण नीति का क्रियान्वयन, अनुसूचित जाति के लोगों को भूमि के हस्तांतरण, पुनर्स्थापन से संबंधित राज्यों के अधिनियम विनियमन, ये सभी के काम करेगा। न्यूनतम मजदूरी अधिनियम को लागू कराना, अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत जो वन निवासी हैं, वन निवासी अधिनियम 2006 है ना, जो वन अधिनियम 2006 है, वन क्षेत्रों में रहने वाले अनुसूचित जनजातियों को, अच्छा अब एक बात देखना, यूपीएससी ने इस पॉइंट से क्वेश्चन पूछा था, तो यूपीएससी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हवा में प्रश्न पूछ ले रही, अरे भाई कहीं दिया हुआ है, आप अगर सही जगह से नहीं पढ़ते तो इसमें यूपीएससी की गलती थोड़ी है, आप गलत चीज़ों को पढ़ रहे हैं इसमें यूपीएससी की गलती थोड़ी है, वो तो पूछेगा ही प्रश्न, आपने ठीक से चीज़ों को नहीं पढ़ा, आप समझ नहीं पा रहे, समझ नहीं पा रहे कि यूपीएससी पूछ कर रहे, पर इस बात को समझो तो। कई बच्चे क्या करते हैं कि कोई भी किताब उठा ली रैंडमली, उसको पढ़ के खत्म करना शुरू कर देते हैं। ऐसा भी नहीं है कि बस कुछ भी कर रहे हैं भाई, जो आपका टॉपिक है, जो आपका सिलेबस है वो पढ़ना है ना। ऐसे तो ज़माने में कितनी किताबें, कितनी किताबों को पढ़ोगे। स्पेशली हिंदी मीडियम के लिए मैं आपको बताऊं, अच्छा आपके लिए एक पॉडकास्ट जो है वह अवेलेबल हुआ होगा, है ना, अभी आया हुआ, जिन्होंने नहीं देखा उस पॉडकास्ट को देख लेना। तो आ, शायद 900 के कुछ आसपास रैंक थी जिनकी, प्रद्युमन करके, प्रद्युमन कुमार, है ना। तो प्रद्युमन की जो रैंक थी बेसिकली, उसमें देखा कि मतलब उन्होंने बताया उनका वो तीसरा अटेम्प्ट था और उनका दो बार प्रीलिम्स नहीं हुआ, दो बार प्रीलिम्स नहीं हुआ, लेकिन जिस साल प्रीलिम्स हुआ उसी साल उनका एग्जाम निकल गया। तो उनको जो एक कमी लगती थी, उनसे, उनसे पूछा कि शुरू में प्रीलिम्स नहीं हुआ तो कुछ तो आपने मेज़र करा होगा, कुछ तो सोचा होगा कि मतलब यार मैं यहाँ गलती कर रहा हूँ। तब उन्होंने कहा कि मैम मेरा एनवायरनमेंट ज्योग्राफी का कुछ पोर्शन ऐसा था जो छोटा हुआ था, या मेरा वो वीक था, मैंने उसको भी कर लिया। तो समटाइम्स क्या है कि आपको थोड़ा सा तो इवेल्युएट जो है वह करना ही होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा सही चीज़ों को पढ़ो, सही रिसोर्सेज को पढ़ो। ऐसा नहीं करना है कि एकदम रिसोर्सेज की भरमार है, लाइब्रेरी बना लेनी है, एकदम मार्क्स हो जाना है या फिर एकदम गांधी हो जाना है, है ना, विवेकानंद बन जाना है, ऐसा कुछ नहीं है। बिल्कुल सामान्य तरीके से इसको एक एग्ज़ाम की तरह लो। ये एक कंपटीशन है, ये लाइफ नहीं है। कंपटीशन है, लाइफ नहीं है। देखो सबसे अच्छी बात है कि जब आप इस चीज़ को समझ जाते हैं ना कि आज आपको एक मंजिल मिल गई, अब ये जो मंजिल है एक पड़ाव बन जाता है, आगे कुछ और करना है फिर आपको। कैसे? जैसे कि आपको लगता है यार टेंथ हो गया फिर तो लाइफ शॉर्ट है, या ट्वेल्थ, अब ये बात बढ़ गई, जैसे इलेवेंथ में पता चला अरे चीज़ें तो और टिपिकल टिपिकल हो गई, ट्वेल्थ आया फिर चीज़ निकल गई। आपको लगा ग्रेजुएशन हो जाए फिर तो बस लाइफ सेट है, ग्रेजुएशन हुई, असला असली पता चला कि अब तो यहाँ से जीवन शुरू है। फिर लगा कि यार एक दो साल तैयारी कर लेते एग्जाम की, कहीं ना कहीं कुछ हो जाएगा, सिलेक्शन हो गया। मान लीजिए दो साल आपने तैयारी करी, तीन साल आपने तैयारी करी, कहीं सिलेक्शन हो गया, आपको लगा कि नहीं उस उस जगह पे पहुंच जाएंगे, सेलेक्ट हो गए, मतलब फिर लगा यार शादी कर ली, जिम्मेदारियां खत्म, है ना, शादी कर ली और आगे की चीज़ें खत्म। मतलब आपको क्या लगता है कि हर एक एक पड़ाव आपको पहले मंजिल दिखाई देता है। पूरी लाइफ ऐसे ही चलती जाती है, पूरी लाइफ ऐसे ही गुजरती है। छोटे में लगता है अरे बच्चे बड़े हो जाएं, दस साल के हो जाएं, अपने आप सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। फिर वो उम्र अठारह की हो जाती, फिर उम्र शादी की आ जाती, फिर उनकी नौकरी पे आए, फिर उनके बच्चों, बस वो जीवन चक्र चलता रहता है। कॉम्पिटिशन इसका एक छोटा सा पार्ट है। अगर यूपीएससी नहीं हुआ जिन बच्चों का, चलो पीएससी हो गया कुछ बच्चों का, जिनका पीएससी भी नहीं हुआ वो क्या कर रहे हैं। तो यूपीएससी का एक ड्रॉबैक जो ये समझ में आता है कि जो बच्चा यूपीएससी कर लेता है उसको लगता है कि यार अब आगे हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि हम मेंटली रूप से हम कोई छोटी जॉब करना नहीं चाहते, उसमें हमें लगता है कि शायद हमारा स्वाभिमान कम हो जाएगा। ऐसा नहीं है, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने जॉब के साथ साथ तैयारी की है। तो देखो एटलीस्ट इतना तो रैशनल तरीके से आपको सोचना होगा, हज़ार ही सीट है, अगर आप उस लायक हो तो सेलेक्ट हो, वरना बाकी तो सब बाहर ही है। अगर मान लीजिए इस बार 2800 बच्चों ने इंटरव्यू दिया था और इस 2800 में से 1100 बच्चों का सिलेक्शन हो गया, हज़ार बच्चों का सिलेक्शन हो गया, बाकी कहाँ है 1800? 1800 ये फिर से देंगे, ये आपसे ज़्यादा डिजर्विंग है, ये एकदम क्रीम क्रीम वाला स्टूडेंट है जिसने बहुत पढ़ा है। सोचो ये स्टूडेंट भी है, अगली बार फिर मान लीजिए हज़ार के आसपास सीट आ रही है, तो ये सारे बच्चे तो भी तो जाएंगे उसमें जो अभी बच गए थे, है ना। हो सकता कितनों के अटेम्प्ट खत्म हुए होंगे, हो सकता है दो चार सौ के फिर भी पंद्रह पंद्रह सौ के आसपास बच जाएंगे। तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव दिमाग से सोचा करो कि यार अगर यूपीएससी नहीं हो रहा और मैं फिर भी तीस साल तक पढ़ते जा रहा हूँ। मैंने इवन स्टार्टिंग में मैंने पढ़ाना शुरू किया था, उसके पीछे भी कहानी यही थी कि मुझे लग रहा था कि मुझे बेसिकली ये लग रहा था कि मान लो मैं अगर लड़का होती तो मैं काम शुरू कर देती कहीं ना कहीं, या अगर मुझे कोई फिनेंशियल प्रॉब्लम है तो मैं अगर लड़का होती तो ऐसा करती कि चलो मैं कहीं जॉब भी कर रही हूँ और जॉब भी कर रही हूँ और अपना पढ़ाई जो है उसको भी कंटिन्यू करें। इस सोच के साथ मैंने जो तैयारी मतलब ये जो काम है वह मैंने स्टार्ट किया हुआ था। फिर मुझे मज़ा आने लगा कि चलो ठीक है, अब ऐसा है कि एग्ज़ाम वगैरह ठीक है, पढ़ाने में मज़ा है, इसमें ही बढ़िया आराम से कॉलेज वॉलेज में और बाकी सब में पढ़ाते हैं, टीचिंग करियर पसंद आ गया। तो यहाँ पर क्या है कि आप शुरुआत में सोच रहे होते हैं कि यार यूपीएससी है, पीएससी है, कंपटीशन है, चलता है, बस रैशनल तरीके से सोचो। लाइफ ये ऐसा नहीं है कि नहीं यूपीएससी ख़त्म, यूपीएससी नहीं हुआ लाइफ ख़त्म हो गई। आपने एक मार्कशीट देखी होगी ना, इस बार भी हर बार ये फेलियर की मार्कशीट वायरल हो जाती है, पांच बार मेंस, चार बार इंटरव्यू, एज ख़त्म, बाहर। पिछली बार भी ऐसा कुछ था कि ग्यारह बार के आसपास एग्जाम दिया हुआ था, बाहर। तो ये क्या है, ये एक पार्ट ऑफ लाइफ है, ये कंपटीशन बहुत छोटा सा हिस्सा है। जैसे ही आप सेलेक्ट होते हो ना, आप कहीं और हो जाते हो, फिर आपको और चैलेंज, यार अब तो मैं अभी कहीं मुझे पूरा तरीके से स्टेट नहीं, पूरे तरीके से मुझे डिस्ट्रिक्ट नहीं मिला, अभी तक कलेक्टर नहीं बना, अभी तक यही का कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ चलता रहता है। जब आप उस दुनिया में जाते हैं तो आप तो एक होते हैं ना, और आपके ऑलरेडी कितने सीनियर्स होते हैं, कितने सच्चे बिस्तर पर सारी चीज़ें, अब आपकी सोच वहाँ जाने लगती है कि यार मुझे ना वहाँ जाना है। तो हमेशा लाइफ ऐसी ही चलती जाती है। चलो खैर वापस आते हैं इस पर। अनुसूचित जनजाति अन्य परंपरागत वन निवासी अधिनियम 2006, यहाँ से क्वेश्चन पूछा था। अनुसूचित जनजातियों को यहाँ से क्वेश्चन पूछा था कि जो ये लघु वन उपज है, लघु सभी वन उपज नहीं, जो लघु वन उपज है जैसे कि शहद है, जैसे कि औषधियाँ हैं, लघु वन उपज के संबंध में स्वामित्व प्रदान करने के लिए आवश्यक उपाय करने के संबंध में विधि के द्वारा निर्धारित खनिज संसाधनों, जल संसाधनों पर जनजातीय समुदाय के अधिकारों का संरक्षण।
ये बात लिखी हुई है। तो लघु वन उपज है, सभी वन उपज नहीं। अगर आपने ये पैम्पलेट्स पहले पढ़ लिए होते आपसे वो क्वेश्चन बन जाता। जनजातियों के विकास के मार्ग में आने वाली जो भी कमियां हैं उसको दूर करना, इनके लिए लाइवलीहुड आजीविका के प्रश्नों को सॉल्व करना, विकास परियोजना। अब देखो एक प्रॉब्लम हो जाती है कि जब हम विस्थापित लोगों की बात करते हैं, जैसे कि मान लो किसी जंगल में पता चलता है कि यहाँ पे क्या है, संसाधन है, रिसोर्सेज हैं, और इन रिसोर्सेज को निकालने के लिए उनको वहां से आप विस्थापित कर देते हो, डिस्प्लेस कर देते हो। और ये जो डिस्प्लेसमेंट है ना, ये जो आपने डिस्प्लेस्ड इनको किया, ये भी आपने फोर्सफुली जबरन कर दिया, और जब जबरन किया इनकी आजीविका चली गई। अब इनकी आजीविका चली गई, ये दोबारा कहाँ रहेंगे, इनकी बहाली करना, पुनर्बहाली करना, इनके लिए जीविका के स्तर देना, ये सारे काम फिर यही करेगा। ठीक है, चलो तो ये सारे काम है। आओ एक क्वेश्चन दिखाती हूँ 2017 का प्रश्न पूछा गया कि स्वतंत्रता के बाद अनुसूचित जनजातियों के प्रति भेदभाव को दूर करने के लिए राज्य द्वारा की गई कुछ प्रमुख विधिक पहले जो है वह आखिर क्या है। स्वतंत्रता के पहले अगर हम देखें वह 1935 के पहले तक तो अनुसूचित जनजातियों को पहले बहिष्कृत शब्द के लिए में यूज किया जाता था, मतलब इनके लिए बहिष्कृत शब्द था। बाद में ये जो वर्ड है फिर हमने अनुसूचित जनजाति शब्द लिया, आदिवासी शब्द लिया। ठीक है, तो आखिर स्वतंत्रता के बाद जो है वह कौन से प्रावधान किए गए वो आपको बताना है। बिल्कुल भी टफ नहीं है ये, ध्यान रखना। अब एक क्वेश्चन और देखो, प्रश्न क्या आया, भारत के संविधान में पांचवी और छठी अनुसूची किससे संबंधित प्रावधान है? अनुसूचित जनजाति, राज्यों के बीच सीमाएं, पंचायतें या सीमावर्ती। ये हम पहले भी पढ़ चुके, बट इससे भी रिलेटेड था तो मैंने आपको बता दिया, अनुसूचित जनजाति है ना। तो देखो जैसे कि यूपीएससी ने मेंस में क्वेश्चन पूछा कि आखिर स्वतंत्रता के बाद हमने क्या किया है, तो देखो अस्पृश्यता के विरुद्ध नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम लेके आए, अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम लेके आए, पंचायत उपबंध पेसा एक्ट लेके आए, जाति और पारंपरिक वन निवासी अधिनियम लेकर आए। तो ये सारे एक्ट आखिर क्या है, तो ये सारे एक्ट उन्हें प्रोटेक्ट ही तो कर रहे हैं, safeguard ही तो हैं। वही तो आपको लिखना था, कोई भी दो एक्ट उसमें लिख देना उठा के। चलो तो आगे चलते हैं। तो यहाँ पर हमने इसके इंट्रो वगैरह की बात कर ली, अब थोड़ी सी बात मैं आपको और बताती हूँ। National commission of SCs S T sorry है ना, National Commission for S Ts. तो सबसे पहली बात तो कि ये जो है वह एक संवैधानिक निकाय है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, है ना, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है।
आर्टिकल 338 ए में इसका वर्णन मिलता है। शुरुआत में हम देखेंगे, शुरुआत में एस सी एस टी एक साथ ही था, ये अलग कब आया? तो ये जो आयोग है 2004 में पृथक रूप से अस्तित्व में आया। काम वही होगा जो कि एस सी का था, पृथक रूप से अस्तित्व में आया 2004 में, ठीक है, पृथक रूप से अस्तित्व में आया। और ये कौन सा संविधान संशोधन था? तो हमने यहाँ पर एक संविधान संशोधन की भी बात करी थी जो कि आपका था 89 संविधान संशोधन अधिनियम 2003, 89 संविधान संशोधन 2003, इसके द्वारा पृथक रूप से ये अस्तित्व में आता है, ठीक है, इसके द्वारा पृथक रूप से ये अस्तित्व में आता है। अच्छा देखो, बेसिकली इसके लिए आवश्यकता क्या है, हम नेशनल कमीशन फॉर एससीज में ही इसको देख लेते हैं ना, हमें ज़रूरत क्या पड़ गई, वाई, कुछ तो आवश्यकता रही होगी, ऐसे ही थोड़ी ना आयोग बना लिया। देखो आवश्यकता इसलिए हो गई क्योंकि जब हम एससी और एसटी की बात करेंगे तो एस जो ट्राइब्स है ना वो ऐसी हिमालयों की जंगलों में रह रहे हैं, उनका भौगोलिक अलगाव भी है, समाज की मुख्य धारा से दूर भी है, तब ऐसे में क्या होता है कि उनकी परेशानियां भी अलग होती हैं, है ना, उनकी परेशानियां कैसी होंगी, अलग होंगी। तो भौगोलिक और सांस्कृतिक रूप से, भौगोलिक व सांस्कृतिक रूप से, भौगोलिक व सांस्कृतिक रूप से जो जनजातियां हैं, भौगोलिक व सांस्कृतिक रूप से जो जनजातियां हैं, है ना, उनकी समस्याएं भी अलग हैं, उनकी समस्याएं भी अलग हैं, उनकी समस्याएं भी कैसी हैं, अलग हैं। और इसलिए हमें आवश्यकता है कि हम इसके लिए पृथक से एक जो अस्तित्व है, अलग से पृथक अस्तित्व वाला एक आयोग लेके आए। इसके लिए हम देखेंगे अलग से एक जनजातीय मंत्रालय भी है, जनजातीय मंत्रालय।
चूंकि जब आपने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय सुना, सामाजिक न्याय अधिकारिता मिलता है जो सामाजिक में समाज में न्याय सभी वर्गों के लिए न्याय जस्टिस की बात करता है, उसके अंतर्गत इसकी प्रॉब्लम्स और सॉल्यूशंस को देख पाना पॉसिबल नहीं था। तो हमने क्या किया, अलग से इसके लिए जो मिनिस्ट्री, जो एक अनुसूचित जो जनजातीय मंत्रालय है, बेसिकली जनजातियों के कल्याण व विकास के लिए है ना, हमने इसको क्यों बनाया, एसटीज के कल्याण हेतु, एसटीज के कल्याण हेतु हमने इसको बना लिया। ठीक है, तो ये बेसिकली क्या काम करेगा, जैसे कि ये जो भी एसटी से रिलेटेड योजनाएं हैं उन योजनाओं के समन्वयन का काम करेगा, योजनाओं का समन्वय करना कि मान लीजिए एसटी के लिए कोई योजना है तो उसका लाभ मिल रहा है या नहीं, जो संवैधानिक उपबंध है उसको लागू करना, जो संवैधानिक उपबंध है संवैधानिक उपबंधों को लागू करना। ठीक है, इसके लिए हमें बहुत ज़रूरत थी और इसके लिए ही हम क्या किया, हमने 2004 में हम इसको अस्तित्व में लेके आए। अब हम थोड़ी सी बात जो है वह संरचना की कर लें कि आखिर इसकी जो संरचना है वह क्या है। देखो संरचना बताने की वैसे तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा कि सेम संरचना जो आपकी एसटीज वाली थी वही संरचना आपकी जो एससीज की थी वही इसकी है। तो नेशनल कमीशन फॉर एससीज की जो संरचना थी बिल्कुल सेम टू सेम आपकी नेशनल कमीशन फॉर एसटीज की संरचना है। संरचना दोनों की बिल्कुल एक जैसी, एक अध्यक्ष, एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य। नियुक्ति, कार्यकाल, सेवा शर्तें राष्ट्रपति तय करेंगे। कार्यकाल तीन वर्ष का होगा और इसके अलावा उनकी नियुक्ति जो है वह हो सकती है, लेकिन केवल दो वर्ष के, मतलब केवल दो कार्यकाल के लिए, दो कार्यकाल से अधिक के बाद वह नियुक्त नहीं किए जा सकते। ठीक है, तो एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष और तीन सदस्य होंगे और जिन्हें राज राष्ट्रपति के द्वारा। अब देखो इसमें एक और आता है कि इसमें एक महिला सदस्य का होना जो है वह कैसा होगा, अनिवार्य है, मैंडेटरी है कि एक महिला मेंबर इसमें सदस्य होगी। ठीक है, अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात करेंगे, तीन वर्ष की अवधि। अध्यक्ष को केंद्रीय कैबिनेट मंत्री के दर्जे के समकक्ष माना जाएगा, उपाध्यक्ष को राज्य मंत्री का दर्जा होगा और अन्य जो सचिव हैं वह भारत के सचिव दर्जे के लिए होंगे और दो दो से अधिक कार्यकाल के लिए नियुक्ति के लिए ये पात्र नहीं होंगे। ठीक है, क्लियर है, समझ गए? तो ये था बेसिकली इनके लिए संरचना। अब देखो अगर हम इनके कार्यों की बात करें, इनका कार्य क्या होगा, आओ थोड़ा सा और देखते हैं कि आखिर ये अपने बारे में इंट्रोडक्शन देते हुए ये आयोग जो है नेशनल कमीशन फॉर एसटीज वह आखिर कहता क्या है। संविधान के अनुच्छेद 338 का के तहत अनुसूचित जनजातियों को प्राप्त सुरक्षणों और अन्वेषण और पर्यवेक्षण के लिए ये गठित किया गया है। जो एस टी एस सी कर रहा था, एस सी एस सी आयोग जो कर रहा था एस सी कम्युनिटी के लिए कि उस संदर्भ में जो भी मामले हैं उसका निरीक्षण करना, उनके मामलों की देखरेख करना, उपाय, राहत, इस सभी चीज़ों को करना, वही काम एस टी करेगा। ये मतलब जो नेशनल कमीशन फॉर एस है वह एस टी कम्युनिटी के लिए कर रहा है। ठीक है, तो ये क्या कह रहा है कि संविधान निर्माताओं, इस बात को ध्यान से पढ़ना, संविधान निर्माताओं के ध्यान में यह तथ्य आया कि देश में कुछ समुदाय आदिम कृषि प्रथा, अवसंरचना सुविधाओं की कमी, भौगोलिक पृथक्करण के कारण, छुआछूत की आदिकाल से चली आ रही परंपराओं के कारण सामाजिक और शैक्षणिक और आर्थिक पिछड़ेपन से पीड़ित हैं। तो क्या अगर मैं आपसे ये कहूँ कि ये आवश्यकता है, आप बुरा तो नहीं मानेंगे? यही तो आवश्यकता थी कि हाँ, आवश्यकता आखिर क्यों है? क्योंकि ये जो समुदाय है, चाहे हम कृषि की बात करें, अवसंरचना, भौगोलिक पृथक्करण या छुआछूत की बात करें, तो क्या हो रहा है, कुछ अन्य प्रथाएं ऐसी है कि ये पिछड़े हुए हैं और पिछड़े हुए हैं साथ में पीड़ित भी है। देखो, एक कमज़ोर को सभी दबाता है, एक कमज़ोर है उसको सभी दबाते हैं, है ना। अगर हम वर्गों की बात करें, समाज को देखें, शक्ति की बात करें, जिसके हाथ में पावर है उसके हाथ में सब कुछ है, भले वो गलत हो तब भी वह सही है। तो यहाँ पर क्या है कि अगर वह पिछड़ा है, वह पीड़ित है और उनके हितों की सुरक्षा के लिए विशेष विचारण के लिए और उनके जो सामर्थ्यिक जो विकास है उनके अभिवृद्धि की आवश्यकता, अभिवृद्धि दैट मीन्स बढ़ाना है ना। तो इन समुदायों को संविधान के अनुच्छेद 341 के खंड 1 और 42 पे उपलब्ध जो उपबंध हैं उनके हिसाब से अधिसूचित किया गया, ठीक है। तो एनसीएसटी जो है वह क्या कर रहा है, 338 के तहत प्रभावी कानून या किसी आदेश के अंतर्गत एसटी को प्रदान किए गए सुरक्षा उपायों को कार्यान्वयन का कार्य करेगा। तो मेन कार्य वही तो है ना, सुरक्षा के उपाय, इनका अधिकार है ना। इस लाइन को भी लिख लेना जब शुरुआत में इसके इंट्रोडक्शन में लिखो कि एसटीज के लिए सुरक्षा के उपायों का कार्यान्वयन, उनकी निगरानी और संबंधित जो मुद्दे हैं उसको देखना। अगर देखो मेंस की आंसर राइटिंग करते हो तो जैसे कि मैंने आपको एक एग्जाम्पल जो इसका बताया है टीएमसी वाला, आप इस तरह के जो एग्जाम्पल्स हैं वह यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। चलो तो देखो कुछ संवैधानिक प्रावधान, वैसे इनकी ज़रूरत है नहीं, एक क्वेश्चन और देखो। अनुसूचित जातियों के जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग के सदस्य राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए नियमों के अंतर्गत तीन साल की अवधि के लिए पद धारण करेंगे। वे दो कार्यकाल से अधिक के लिए नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। राष्ट्रपति के द्वारा बनाए गए नियमों के अंतर्गत तीन साल की अवधि के लिए काम करेंगे। क्या ये जो अवधि है वह तीन साल की है या दो साल की अवधि है और तीन कार्यकाल है? ध्यान से सुनना, मैंने जस्ट चेंज कर दिया आपको, है ना, जस्ट चेंज कर दिया। तो यहाँ पर देखो दो वर्ष का कार्यकाल सही है और तीन वर्ष की अवधि जो है ये भी सही है। तो यहाँ पर इस तरह से दोनों ही स्टेटमेंट आपके कैसे हो गए, ये स्टेटमेंट हो गए, ठीक है। चलो चलो कुछ कार्य और शक्तियों की बात हो जाए तो शक्तियाँ इसकी क्या है कि किसी भी व्यक्ति को ये समन कर सकता है, नोटिस भेज सकता है, हाजिर करने शपथ के लिए कह सकता है, किसी डॉक्यूमेंट को प्रकट करने के लिए कह सकता है, पेश कर पेश करने के लिए कह सकता है, शपथ पत्र पर जो साक्ष्य जो गवाहों हैं चाहे उनके हस्ताक्षरों की बात करें, किसी न्यायालय या कार्यालय से लोक अभिलेख या उसकी प्रति की अपेक्षा करना, साक्षी और दस्तावेज जो है उससे निकालना, कोई अन्य विषय जो राष्ट्रपति जो है वह निर्धारित कर दे, ये सारी बेसिकली इसकी जो शक्तियाँ हैं वह होंगी, है ना। तो यही ये कार्य कर रहा था कि बेसिकली सामाजिक और आर्थिक रूप से।
सामाजिक और आर्थिक सशक्तिकरण के लिए इस वर्ग के लिए काम करना, राष्ट्रपति जो काम दे रहे हैं उस काम को करना, है ना। अब देखो अगर हम इसके प्रतिवेदन की बात करें तो ये जो प्रतिवेदन है वह किसको और कैसे सौंपेंगे। प्रतिवेदन के बारे में भी सेम यही होगा कि अगर हम प्रतिवेदन की बात करें तो बेसिकली जो ये आयोग है ये प्रतिवेदन किसको सौंप रहे हैं, राष्ट्रपति को सौंप रहे हैं, राष्ट्रपति को सौंपेंगे। और राष्ट्रपति ये जो प्रतिवेदन है ये संसद के समक्ष रखवाएंगे। अगर राज्यों के संदर्भ में है तो सेम वही बात, राज्यों के संदर्भ में अगर यही होगा तो यहाँ पर गवर्नर को सौंपेंगे, गवर्नर विधानमंडल में रखवाएगा। तो बेसिकली हमने अनुसूचित जनजातियों के लिए जो आयोग है इसकी बात यहाँ पर की, ठीक है। अच्छा, कुछ जो कार्य शक्तियां हैं उसमें थोड़ी सी चर्चा और, जैसे कि अगर हम अनुसूचित जनजातियों की बात करें तो अनुसूचित जनजातियां मतलब क्या है ना, तो अनुसूचित जनजातियां मतलब ऐसी आदिवासी जाति या आदिवासी समुदाय या इन आदिवासी जातियों और आदिवासी समुदाय के भाग या उनके समूह के रूप में परिभाषित किया गया जिन्हें संविधान में उद्देश्यों के लिए आर्टिकल 342 में अनुसूचित जनजातियां माना गया। तो 342 में जिन्हें अनुसूचित जनजातियां माना गया वो बेसिकली शामिल होंगी इसमें, है ना। ये आर्टिकल कौन सा कह रहा है, ये कह रहा है 366। तो 366 परिभाषा नहीं दे रहा, 366 कह रहा है कि जो 342 में कहा गया है वो अनुसूचित जनजातियां है। तो 366 फिर क्या कह रहा है, ये केवल अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित करने की जो प्रक्रिया है उसको निर्धारित करेगा, ये प्रक्रिया के निर्धारण की बात करेगा। अब देखो तो आर्टिकल 342 क्या कह रहा है, 342 कहता है कि जो राष्ट्रपति हैं, राष्ट्रपति के पास यह पावर है किसी राज्य संघ राज्य क्षेत्रों के संदर्भ में वहां के राज्यपाल से परामर्श करेंगे, लोक अधिसूचना जारी करेंगे और उन जनजाति या समुदाय या फिर जनजातियों को कुछ भाग या समूहों को ये निर्दिष्ट करेंगे। तो आर्टिकल 342 ये बताता है कि राष्ट्रपति के पास यह पावर है, वो इस काम को करेंगे, है ना। तो राष्ट्रपति यहाँ कर रहे हैं और 366 क्या कह रहा है कि अनुसूचित जनजातियों को परिभाषित करने की एक प्रक्रिया बताएगा और इसमें यह कहा गया कि अनुसूचित जनजाति ऐसी आदिवासी जनजातियां जो कि 342 में लिखी गई हैं, 342 के अनुसार ही इनको अनुसूचित जनजातियों के रूप में समझा जाएगा। अब देखो पांचवी और छठी अनुसूची की बात करें, अब आप सोचेंगे ये बात मैम ने यहाँ क्यों कर दी, पांचवी छठी अनुसूची हम अनुसूचित जनजातियों के क्षेत्रों के प्रशासन केंद्रों की बात जब हम कर रहे थे और बाकी क्षेत्रों की तब हमने देख लिया था, लेकिन पांचवी और छठी अनुसूची चूंकि जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित है तो उसको भी हम यहाँ देख लेते हैं। जैसे कि मान लो प्रश्न आ जाए कि संविधान में ऐसे क्या उपबंध किए गए हैं कि हमने इस वर्ग के लिए अलग से कुछ प्रावधान किए, आप पांचवी और छठी अनुसूची लिखो, है ना। तो पांचवी अनुसूची क्या कर रहा है, पांचवी अनुसूची फोर स्टेट को छोड़ देता है, उन फोर स्टेट के प्रशासन के लिए छठी अनुसूची है। तो देखो छठी अनुसूची के जो चार है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, इनको छोड़कर पांचवी अनुसूची में इन चार स्टेट को छोड़ दिया गया। और इसके अलावा राज्यों में अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के लिए प्रावधान निर्धारित करेगा। छठी अनुसूची में इन चार राज्यों की बात की गई जिसको पांचवी में छोड़ दिया गया था कि इन चार जो जनजातीय क्षेत्र है इनका प्रशासन कैसे होगा। तो पांचवी और छठी अनुसूची प्रशासन से संबंधित है। और यही क्वेश्चन तो यूपीएससी ने पूछा था कि भारतीय संविधान की, देखो कुछ नहीं पूछा यूपीएससी ने, बस एक छोटी सी बात पूछी थी, आपने अनुसूची नहीं पढ़ी थी, आपकी गलती थी। तो अनुसूचियों के बारे में सीधा सा पूछ ले कि जनजातीय क्षेत्रों के अगर हम प्रशासन की बात, कौन सी अनुसूची, क्या विषय, बहुत डेप्थ में नहीं पूछा, केवल आपसे जानना बस चाहा कि आप जानते हैं इस अनुसूची को, तो कम से कम एटलीस्ट इतना तो करो कि जितनी भी अनुसूचियां हैं उन सभी को लिख लो और उनका जो मेन वर्ड है उसको आप याद कर लो। ठीक है, संविधान के मुख्य भागों को जानो, सारे भागों को मत जानो, एटलीस्ट मुख्य भागों को जो है वह आप जरूर जानें। ठीक है, तो ये हमने कुछ शक्तियां और कार्य की बात कर ली। कोशिश करो कि इस क्वेश्चन को जो है वह लिखने का काम कर सको थोड़ा सा, है ना। चलिए ठीक है, तो इसमें बेसिकली इतना ही। प्रतिवेदन किसे सौंपेगा, कार्य क्या है, पृथक आयोग और शक्तियाँ, ये सारी बात हमारी हो गई। जल्दी से एक बार बता देती हूँ। अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग है ना, यहाँ पर हमने टीएमसी का एक एग्जाम्पल देखा और हमने जाना कि इस एग्जाम्पल और ये जो केस हुआ था इसमें जो आदिवासी जो कि वर्ग शामिल था, तो यहाँ पर जो एनसीएसटीज है ये इसमें आ गया है ना, इसने संज्ञान लिया, जाके मामले को समझा, प्रतिवेदन तैयार किया, रिपोर्ट देखा और राष्ट्रपति को सौंपी। 338 जो है वह इसके बारे में प्रावधान करता है। 89 संविधान संशोधन के संदर्भ में इस बात को कहा गया है पृथक अस्तित्व होगा तो पृथक आयोग, कार्य प्रतिवेदन शक्तियां देखा। हमने जाना कि जनजातीय मंत्रालय भी इसके लिए अलग से जो काम है वह करता है। आवश्यकता इसलिए है क्योंकि कुछ ऐसा वर्ग है जो कि काफ़ी पीछे है, उनको पीड़ित और शोषण से बचाना है। संरचना सेम एज इट इज़ है जो आपकी नेशनल कमीशन फॉर एससीज के लिए है। संवैधानिक कुछ अन्य प्रावधानों की बात करी, दो क्वेश्चन हमने देखे। शिकायतों की हमने देखा कि कौन-कौन शिकायत कर सकता है, तो ये आयोग का पैम्फलेट है, थोड़ी आयोग की वेबसाइट्स देखे रहो, देखते रहा करो जो भी इम्पोर्टेंट आयोग है। और ये आपका एक टेलीग्राम चैनल है जिसमें कि आपको क्लासेस की इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, क्लासेस के नोट्स मिल जाते हैं, या फिर सर्च कर लो at the rate Manju P W U P S C वाला, या फिर आप इसको स्कैन कर लो। तो ये थी आपकी आज की क्लास। इसके बाद अब हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग। देखो मेन इंपॉर्टेंट और जो बड़े-बड़े चैप्टर्स थे आपके वह पहले सारे हो गए, है ना। अभी जो मेन है कि अब आपका संवैधानिक गैर संवैधानिक संस्थाएं बचा है, तो किसी एक संस्था के बारे में हमें केवल इतना ही जानना है, स्टेटस क्या है, उद्देश्य क्या है, आवश्यकता क्या है। कुछ अगर लेटेस्ट उसमें न्यूज़ आई है तो हम उसको समझ लेते हैं, कुछ नया रिफॉर्म आया है तो हम उसको समझ लेते हैं। ठीक है, सो कंटिन्यूटी के साथ जुड़े रहिए। बाकी आपके कमेंट्स के माध्यम से हमें आपके जो रिव्यू और सारी चीज़ें हैं वह पता चलती रहती हैं। आप कमेंट्स करेंगे तो हमें उससे जानकारी मिलेगी कि आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है उसको हम सॉर्ट कर पाएंगे। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट सेशन में। Thank you, thank you so much.